Hello friends, welcome to my YouTube channel job updates plus info. Friends, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा दोस्तों BSF की ऑफिशियल नोटिफिकेशन। देखिए ये इसमें दोस्तों नया वैकेंसी आ गया है। अगर आपने इस नोटिफिकेशन को नहीं देखा दोस्तों इस वीडियो को पूरा देखिए, इसमें क्या क्या वैकेंसी है जो दोस्तों देख सकते हो आप। इस वीडियो में हम आपको पूरा डिटेल में बताएंगे कि इसमें क्या क्या पोस्ट है, क्या इसके हर पोस्ट में कितना क्या ELIGIBILITY चाहिए, हाँ, इसका एज क्राइटेरिया क्या होगा। दोस्तों सभी डिटेल्स हम इस वीडियो में आपको पूरा डिटेल में बताने वाले हैं। तो आप इस वीडियो को पूरा देखिए विदाउट कट करके, ताकि आपको इस वीडियो का पूरा नॉलेज आ जाए, उसमें आप अगर और आपको अप्लाई करने में ईजी हो जाए। तो दोस्तों देखिए, हाँ, इसमें देखिए जो पोस्ट है वो है हेड कांस्टेबल रेडियो ऑपरेटर और एक है रेडियो मैकेनिक। तो दो ही इसमें पोस्ट है और इसमें वैकेंसी कितना होगा मैं बताऊंगा बाद में। अभी देखिए इसका जो अप्लाई का प्रोसेस, दोस्तों देखिए अप्लाई का प्रोसेस जो होगा वो टोटली ऑनलाइन प्रोसेस होगा। ऑनलाइन मोड में उसका अप्लाई होगा, ऑफलाइन कोई अप्लाई नहीं होगा, ऑफलाइन मोड में कोई अप्लाई नहीं होगा। अगर आपके पास कोई ऑफलाइन फॉर्म मिलता है तो आप इसको इग्नोर कीजिए, क्योंकि ये फ्रॉड होगा, क्योंकि ऑफलाइन में कोई भी फॉर्म BSF ने कोई फॉर्म नहीं दिया है, इसका टोटली फ्रॉड होगा। इसको सिर्फ ऑनलाइन मोड में ही अप्लाई किया जा सकता है। और इसका इंपॉर्टेंट डेट की बात करें तो देखिए दोस्तों इसका इंपॉर्टेंट डेट ऑलरेडी 22 अप्रैल से उसका पोर्टल ओपन है और इसका लास्ट डेट देखिए ट्वेल्व मई, ट्वेल्व मई तक उसका लास्ट डेट होगा और 11:59 तक उसका पोर्टल ओपन रहेगा, फिर उसका पोर्टल बंद हो जाएगा। तो दोस्तों अगर आपको इसका अप्लाई करना है तो पहले और इस डेट के अंदर कर लीजिएगा। तो दोस्तों अभी देखिए इसका जो पे स्केल की बात करें, देखिए हेड कांस्टेबल रेडियो ऑपरेटर जो होगा इसमें और हेड कांस्टेबल रेडियो मैकेनिक दोनों का पे स्केल सेम ही होगा। और अभी देखिए दोस्तों वैकेंसीज की बात करें तो देखिए वैकेंसीज होगा यहाँ पे हेड कांस्टेबल रेडियो ऑपरेटर, इसमें देखिए कैटेगरी भी दिया हुआ है इस कॉलम पे यू आर ई डब्ल्यू एस। तो देख सकते हो आप इस जो पोस्ट है इस पोस्ट में ten percent ex serviceman के लिए होगा, देख सकते हो, और फाइव परसेंट सी ए और रिमेनिंग वैकेंसी देखिए टोटली यू आर के लिए टोटल वैकेंसी है 83 और इसमें टेन एटी थ्री, इसमें टेन परसेंट यानी कि नाइन वैकेंसी होगा एक्स सर्विसमैन के लिए। ई डब्ल्यू एस में टोटल वैकेंसी नहीं है, ओ बी सी में सिर्फ टेन वैकेंसी है, एस सी में नाइन वैकेंसी है, एस टी में थर्टी सिक्स वैकेंसी है। तो दोस्तों देख सकते हो आप रिमेन वैकेंसी। और यहाँ पे देखिए twenty five percent quota against departmental candidates के लिए है। ये डिपार्टमेंटल कैंडिडेट के देख सकते हो आप, ये डिपार्टमेंटल के लिए ये थर्टी सिक्स है वैकेंसी है। टोटल मिला के हो गया वन ट्वेंटी नाइन यूआर के लिए, यहाँ पे जीरो सिक्सटीन फिफ्टीन तो हो गया यहाँ पे टोटल देखें तो टू हंड्रेड सेवनटीन वैकेंसी है। अभी देखिए दोस्तों head constable R M radio mechanics देखिए इसमें टोटल होगा थर्टी वैकेंसी, इसमें से यूआर देख सकते हो आप, यूआर के लिए होगा थर्टीन, ई डब्ल्यू एस के लिए वन, ओ बी सी के लिए टू, एस सी के लिए थ्री, एस टी के लिए ज़ीरो। तो दोस्तों अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो पहले आप उसको पोस्ट सेलेक्ट करने से पहले आप एक बार आपका कैटेगरी वाइज वैकेंसी आप एक बार चेक कर लीजिएगा। अगर आपके कैटेगरी वाइज में कोई वैकेंसी है ही नहीं तो आपको इसमें अप्लाई करना बेकार होगा, आप अप्लाई नहीं कर सकते हो। तो दोस्तों देखिए नेक्स्ट में, हाँ यहाँ पे और भी दिया हुआ है। अगर आपको इसका फुल फॉर्म नहीं पता है तो फुल फॉर्म आप देख सकते हो, जैसे कि ई डब्ल्यू एस का फुल फॉर्म होगा एक्स सर्विसमैन, सी है कंपेशनेट अपॉइंटमेंट, ये होगा डिपार्टमेंटल है, और डिपार्टमेंट अलग है। देखिए ये कंपटीशन अपॉइंटमेंट जो गार्जियन का होता है, जो जिसका पापा होता है, गार्जियन होता है, डिफेंस में होता है, वही है। देखिए next S C schedule caste, S T schedule tribe, OBC other backward class, U R unreserved, E W S economic weaker section, dept B S F serving personnel with minimum three years of serving as on closing date of the application. तो देखिए नेक्स्ट यहाँ पे नेक्स्ट जो इम्पोर्टेंट है दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ, इसमें जो नेक्स्ट दिया हुआ है, हाँ देखिए दोस्तों रिक्रूटमेंट डिटेल्स देखिए। फर्स्ट पेज, इसमें फर्स्ट पेज जो होगा वो रिटन टेस्ट होगा, ओ एम आर बेस्ड होगा, उसका कोई सी बी टी नहीं होगा, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट नहीं होगा, ओ एम आर टेस्ट होगा। और फोर्थ जून में होगा, fourth June Sunday from ten to twelve hour. इसकी डेट दिया हुआ है दोस्तों, देख सकते हो आप, इसका डेट भी पूरा रेडी है, कब उसका फर्स्ट फेज का एग्जाम होगा, फोर्थ जून में हो जाएगा। तो इस डेट को आप देख सकते हो, डेट्स को देख के आप पूरा तैयारी कीजिए। देखिए Uh, this date holding the ex uh, examination as mentioned above the liable to the change at the dis discretion of the border security force. ये दोस्तों ये दिया हुआ है, बाई चांस ये चेंज भी हो सकता है, तो ये कंफर्म समझ लीजिए आप। नेक्स्ट देखिए दोस्तों इसमें जो सेकंड फेज होगा, सेकंड फेज में पीएसटी होगा, पीईटी होगा एंड डॉक्यूमेंटेशन होगा। Firm firm dates will be notified while issuing admit card for the second phase examination. तो सेकंड फेज एग्जामिनेशन पे के पहले आपका एडमिट कार्ड इशू किया जाएगा, तो आप, आपका एडमिट कार्ड जो होगा वो आपको ऑनलाइन में आपको डाउनलोड करना पड़ेगा। देखिए दोस्तों नेक्स्ट होगा इसमें पीएसटी के बाद होगा dictation, dictation test and paragraph reading test for head constable radio और रेडियो ऑपरेटर के लिए कैंडिडेट्स ओनली। नेक्स्ट देखिए थर्ड फेज में होगा detail medical examination, review medical examination, firm dates will be notified while issuing admit card for the third phase examination. तो थर्ड फेज में होगा मेडिकल एग्जामिनेशन, ये होगा आपका एडमिट कार्ड दिया जाएगा थर्ड फेज के लिए। और फाइनल रिजल्ट देख सकते हो अभी हमें final result will be prepared for head constable radio organisation and head constable radio mechanic separately and merit will be prepared in following manner. तो देखिए दोस्तों total marks obtained OMR sheet होगा, written test 200 and dictation test 50 out of 250 mark, जैसे कि 200 प्लस 50 मार्क्स रेस्पेक्टिवली। और इसमें देखिए total marks obtained in OMR based written test out of 200 marks, तो इसमें सिर्फ ओएमआर बेस्ड होगा, 200 मार्क में से आपको जितना मार्क मिलेगा। ठीक है दोस्तों, अभी देखिए नेक्स्ट में, नेक्स्ट में होगा ELIGIBILITY। देखिए दोस्तों इसमें ELIGIBILITY की बात करें तो एक पहले एकेडमिक QUALIFICATION देखिए, head, head constable radio operator देखिए पास इन इंटरमीडिएट और ट्वेल्थ स्टैंडर्ड और equivalent with physics, chemistry and mathematics from a recognised board और यूनिवर्सिटी और institution as a regular student with aggregate 60% mark in physics, chemistry and math subject. तो दोस्तों देखिए यहाँ पे आपका जो रेडियो ऑर्गेनाइज रेडियो ऑपरेटर में दिया हुआ है, तो इसमें आपका ट्वेल्व पास होना चाहिए मिनिमम, और आपका जो ट्वेल्व पास में सब्जेक्ट वो physical physics, physics, chemistry and mathematics, ये तीन सब्जेक्ट आपको होना चाहिए। और इसमें फिजिक्स केमिस्ट्री मैथमेटिक्स में आपको सिक्सटी परसेंट मार्क एग्रीगेट होना चाहिए। ये सब्जेक्ट तो रहना चाहिए, इसके साथ साथ आपको इस तीनों सब्जेक्ट में सिक्सटी परसेंट मार्क आपको होना चाहिए। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप नीचे देख सकते हो और भी और देखें नीचे दिया हुआ है मैट्रिकुलेशन और equivalent from a recognise board and two years industrial training certificate. तो दोस्तों यहाँ पे training certificate radio and television और इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग और computer operator and programming assistant और data prepare preparation and computer software और जनरल इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग और data entry operator from a recognise institute. तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो मैट्रिक, यहाँ पे अगर आपके पास ये नहीं है तो आप इस मैट्रिक मैट्रिक पास डॉक्यूमेंट से आप कर सकते हो। इसके साथ आपका I T I यानी कि इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट का आपका सर्टिफिकेट होना चाहिए। ये जो यहाँ पे दिया हुआ है किसी भी एक टॉपिक में आपका I T I certificate चाहिए तभी आप इसमें अप्लाई कर सकते हो। नेक्स्ट देखिए एच सी यानी कि हेड कांस्टेबल रेडियो मैकेनिक, तो इसमें वो इसमें ही सेम ही है, ट्वेल्व पास होना चाहिए और फिजिक्स केमिस्ट्री मैथमेटिक्स आपको होना रहना चाहिए ट्वेल्व में और इसका सिक्सटी परसेंट मार्क होना चाहिए। अगर आपके पास ये नहीं है तो आपको I T I होना चाहिए। I T I देखिए यहाँ पे नीचे दिया हुआ है किस किस में आपको होना चाहिए I T I. तो अगर आपके पास ये है दोस्तों तो आप इसमें आसानी से अप्लाई कर सकते हो। अगर आपके पास ऐसा कोई भी ये सब I T I भी नहीं है और आपके पास एच एस में साइंस नहीं है तो आप इसमें इनएलिजिबल हो अप्लाई करने में, अप्लाई नहीं कर पाएंगे आप। अगर आपके पास साइंस है तभी आप इसमें अप्लाई कर पाएंगे। देखिए दोस्तों अभी इसके एज लिमिट की बात करें तो देखिए यूआर के लिए 18 से 25 ईयर्स और ओबीसी के लिए 18 से 28 ईयर्स, एस सी एस टी के लिए 18 से 30 years. On the closing date of online application, इसका ऑनलाइन एप्लीकेशन जब उसका लास्ट डेट होगा उस दिन तक उसका डेट ऐड किया जाएगा। ठीक है दोस्तों यहाँ पे रिलैक्सेशन की बात करें, देखिए रिलैक्सेशन दिया हुआ है यहाँ पे सीधा ऐड किया गया है यूआर के लिए 25 तक और ओबीसी के लिए 3 इयर्स प्लस किया गया है 28 और एस सी एस टी के लिए 5 इयर्स प्लस किया गया है 30 इयर्स तक हुए। ठीक है दोस्तों अभी देखिए नेक्स्ट में जो इम्पोर्टेंट है यहाँ फिजिकल स्टैंडर्ड। दोस्तों देखिए फिजिकल की बात करें तो यहाँ पे पी एस टी, तो पी एस टी देखिए हाइट में 168 सेंटीमीटर मेल वो नॉर्मल है और इसमें रिलैक्सेशन होगा, आप टेंशन मत लीजिए, रिलैक्सेशन के बाद में बता रहा हूँ। अभी देखिए यहाँ पे नॉर्मली 168 सेंटीमीटर चाहिए और फीमेल के लिए 157 सेंटीमीटर चाहिए। और नोट वन देखिए ना, minimum standard so far as it relates to height may be relaxed in by 3 centimetre from 168 centimeter to 165 centimeter in respect of person belonging to the um, races, namely Garhwalis, Kumaonis, Gorkhas, Dogras, Marathas, Sikkim persons hailing from Leh, Ladakh, Kashmir Valley, Northeastern states and the state of Himachal Pradesh. देखिए दोस्तों ये जो कैटेगरीज और स्टेट्स का नाम दिया हुआ है, अगर आप इन स्टेट से बिलोंग करते हो तो आपके लिए 165 सेंटीमीटर चाहिए और फीमेल के लिए भी सेम है, अगर आप इन स्टेट से बिलोंग करते हो तो आपके लिए यहाँ पे 155 सेंटीमीटर, 2 सेंटीमीटर लेस कर दिया गया है, 155 चाहिए। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे the minimum standards of far as it relates to height में रिलैक्स बाई 5.5 सेंटीमीटर।
5.5 centimeter that is from 168 centimeter to 162.5 centimeter ठीक है दोस्तों 162.5 सेंटीमीटर मैंडेटरी है। देखिए इन रेस्पेक्ट ऑफ Adivasis और tribal including Mizos and Nagas and further relaxed by 5.5 centimeter that is from 162.5 centimeter to 157 centimeter in respect of female male scheduled tribes of north north eastern state. तो दोस्तों अगर यहाँ पे अगर आपका ये नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट में से नागा और मिजोस ये सब आदिवासी से बिलोंग करते हो तो एस टी हो तो आपको 162.5 चाहिए। और यहाँ पे देखिए फॉर ट्राइबल और आदिवासी इंक्लूडिंग मिजोस नागास 154 सेंटीमीटर फीमेल के लिए। यहाँ पे देखिए चेस्ट की बात करें तो चेस्ट देखिए 80 centimetres 85 centimetre after expansion there is minimum 5 centimetre expansion. तो यहाँ पे नॉर्मली होगा 80 सेंटीमीटर और 85, जैसे कि आपका एक्सपांड करके 85 और नॉर्मली 80, ठीक है, ये 80 85 आपको डिफरेंस होना चाहिए, पा-, 5 सेंटीमीटर का, सेंटीमीटर का डिफरेंस आपको होना चाहिए चेस्ट में। फीमेल के लिए नॉट एप्लीकेबल है। और नीचे देखिए यहाँ पे रिलैक्सेशन दिया हुआ है 80 सेंटीमीटर से 76 सेंटीमीटर, 76 सेंटीमीटर हो जाएगा किसके लिए आप देख सकते हो, centimetre unexpected 81 centimetre unexpected Adivasis और ट्राइबल्स के लिए ये 5 सेंटीमीटर रिलैक्सेशन दिया गया है। फीमेल के लिए ये मैंडेटरी नहीं है। और proportionate to height and weight की बात करो तो देखिए देखिए proportionate to height and age as per medical standard. तो आपको मेडिकल स्टैंडर्ड में डिपेंड करता है कि हाइट के और एज के ऊपर डिपेंड करके आपका वेट कितना होना चाहिए, और ये फीमेल के लिए भी सेम है। तो दोस्तों नेक्स्ट देखिए, इसमें आपको मैंने बता दिया कि इसमें जो पी एस टी के पी एस में जो होगा वो मैंने आपको बता दिया। देखिए नेक्स्ट जो इम्पोर्टेंट होगा इसमें मैं, मैं आपको बता देता हूँ। हम्म। तो दोस्तों इसका सिलेबस की बात करें तो देख सकते हो आप सिलेबस होगा क्या, post of head constable, radio operator, head constable, radio mechanic. तो इसमें देखिए MCQ type written examination of 2 hours, ठीक है, 2 आवर्स का एग्जाम होगा और 100 क्वेश्चन ऑफ 200 मार्क्स, हर एक क्वेश्चन में 2 मार्क होगा। जैसे कि देखिए फिजिक्स में 40 क्वेश्चन 80 मार्क्स, मैथमेटिक्स में 20 क्वेश्चन 40 मार्क, केमिस्ट्री में 20 क्वेश्चन 40 मार्क और इंग्लिश एंड जीके में होगा 40 क्वेश्चन, 20 क्वेश्चन 40 मार्क। तो लोग देख सकते हो टोटल 100 क्वेश्चन और 200 मार्क। देखिए यहाँ पे 10+2 लेवल का होगा, सीबीएसई बोर्ड से लिया जाएगा और यहाँ पे current affairs, history, geography and general science का इंग्लिश एंड जीके होगा। तो नेगेटिव मार्किंग की बात करें तो देखिए यहाँ पे multiple choice question two of, for every multiple question 2 mark मिलेगा आपको और point zero point, zero point two five mark will be deducted. हर एक, हर एक रॉन्ग आंसर में आपको zero point twenty five mark आपको डिडक्ट किया जाएगा, माइनस किया जाएगा, ठीक है दोस्तों।
तो दोस्तों अभी जो इसमें अप्लाई करने के जो इंपॉर्टेंट है देखिए, और भी और चाहिए इसमें physical standard test, physical standard test हो गया। अभी physical efficiency test PST, देखिए पीएसटी में चाहिए physical standard test, height chest weight तो मैंने आपको बता दिया था कुछ देर पहले। और फिजिकल इफिशियंसी टेस्ट में देखिए 1.6 किलोमीटर रनिंग चाहिए मेल के लिए साढ़े छः मिनट में 1.6 किलोमीटर रनिंग। और बी में देखिए long jump 11 feet in three chance, high jump 3.5 feet in three chance, तो देख सकते हो आप इसमें। और फीमेल के लिए देखिए 800 metre race in 4 minute, 9 feet long jump in 3 chance दिया जाएगा और 3 फीट हाई जंप इसमें भी 3 चांस दिया जाएगा आपको ये क्लियर करने के लिए। तो दोस्तों अभी देखिए इसमें हो गया। और इसमें क्या क्या डॉक्यूमेंट देखिए, वेरिफिकेशन ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स, तो ये ये बाद में बताऊंगा मैं नेक्स्ट वीडियो में, क्योंकि ये वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाएगा। और इसमें अप्लाई करने के लिए ये जो नीचे ये इंपॉर्टेंट नहीं है, ये बाद में इंपॉर्टेंट होगा, मैं इसको वीडियो बना के आपको दे दूंगा। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसे लगा, वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर करना एंड दोस्तों इस वीडियो को शेयर कीजिए ताकि सबके पास ये नोटिस पहुंच जाए। और दोस्तों इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ऊपर का बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि नेक्स्ट जो भी मैं वीडियो बनाऊँ इसकी नोटिफिकेशन आपके पास तुरंत पहुँच जाए। Thank you.